बुझने लगी हूँ आँखें तेरी, चाहे थम जाए रफ्तार, उखड़ रही हो साँसें तेरी, मन करता हो चित्कार, दोष विधाता को ना देना, दोष विधाता को ना देना, मन में रखना तू ये आस, रण विजयी बनता वही जिसके पास हो आत्मविश्वास। तो आप सभी के इस आत्मविश्वास को बरकरार रखने के लिए, इस आत्मविश्वास को बनाए रखने के लिए मैं सृष्टि श्रीवास्तव स्वागत करती हूँ आपका, आपके अपने संस्थान टारगेट विथ आलोक में। चलिए शुरू करते हैं हम अपने TGT PGT की एक नई श्रृंखला, जिसमें आप सभी को नए तरीके से, बेहतर तरीके से आपकी तैयारी और बेहतरीन कराई जाएगी। इसमें हम आपको जो है क्लासेस देंगे, लाइव क्लास मिलेगी आपको, आपको 2500 प्रश्नों की श्रृंखला मिलेगी, व्याख्यान्वित श्रृंखला मिलेगी। तो आज के इस डेमो क्लास में मैं आपको बताऊँगी कि आपको आपका सब्जेक्ट किस प्रकार से पढ़ना होता है। बेसिकली अगर हम TGT PGT की बात करें तो TGT PGT में आपके होम साइंस सब्जेक्ट में जो इम्पोर्टेंट आपके पार्ट्स हैं, आपके जिसे कहते हैं ना कि ये आपके होम साइंस के पाँच मुख्य पार्ट्स हैं, कौन-कौन से? तो आपका टेक्सटाइल है, चाइल्ड डेवलपमेंट है, होम मैनेजमेंट है, एक्सटेंशन एजुकेशन है और आपका फूड साइंस है। ठीक है, इसके अलावा जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण PGT के बच्चों के लिए सेगमेंट है वो कौन सा है? वो है आपका ह्यूमन फिजियोलॉजी। ठीक है, क्या है भाई? ह्यूमन फिजियोलॉजी है आपका ये। ठीक है, तो यहाँ पे आपको ये ध्यान में रखना है कि TGT और PGT, ठीक है, TGT और PGT दोनों ही बच्चों की बात करेंगे। TGT और PGT में क्या बेसिकली जो मुख्य अंतर है वो सिर्फ और सिर्फ इसी फिजियोलॉजी का अंतर है। ये जो ह्यूमन फिजियोलॉजी है ये हमारे PGT वाले बच्चे पढ़ते हैं और लगभग 50% क्वेश्चन जो आपके बनते हैं वो आपके फिजियोलॉजी से पूछे जाते हैं। बाकी आपके टेक्सटाइल से भी पूछे जाएँगे, child development, home management, extension, food science, health science, यहाँ से भी प्रश्न बनेंगे। लेकिन PGT के बच्चों के लिए स्पेशली आपके ह्यूमन फिजियोलॉजी से प्रश्न आपके ज्यादा बनते हैं। ठीक है, अब ध्यान में ये रखना है कि TGT और PGT में ये जितने आपके होम साइंस के पार्ट्स हैं इन सभी को आपको डिटेल में पढ़ना होता है। अगर आप टेक्सटाइल पढ़ते हैं तो उसको आपको डिटेल में पढ़ना होता है। सिर्फ अगर एक लाइन आपके सिलेबस में लिखा है तो इसका मतलब ये नहीं कि वहीं से सिर्फ प्रश्न बनेगा, उसके बहुत अंदर अंदर से प्रश्न बनता है। सिर्फ रेशा लिख दिया तो रेशा का मतलब ये नहीं कि रेशा क्या होता है आपने इतना पढ़ लिया, आपको पूरे के पूरे फाइबर पढ़ने होते हैं। आपको ये पढ़ना होता है कि फाइबर से यार्न कैसे बनेगा, स्पिनिंग कैसे होता है, वस्त्र कैसे बनते हैं, बुनाई क्या होता है, नीटिंग क्या होता है, रंगाई क्या है, कढ़ाई क्या है, परंपरागत कौन से वस्त्र है, हर जगह से यहाँ से प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। अगर हम चाइल्ड डेवलपमेंट की बात करें तो इसमें बालक का विकास, पूरा विकास आपके गर्भावस्था से लेकर के पूरा आपका किशोरावस्था तक आपको यहाँ पे पढ़ना पड़ता है। साथ ही गर्भवती स्त्रियों की समस्याएँ, कौन-कौन सी कठिनाइयाँ होती हैं और क्या-क्या उन्हें पोषण देना होता है, ये सब भी आप यहाँ पे पढ़ते हैं। यहाँ से आपके जो है ग्रोथ और डेवलपमेंट से अधिक क्वेश्चंस बन जाते हैं। अगर हम बात कर ले होम मैनेजमेंट की आपके, तो गृह सज्जा क्या है, गृह सज्जा से आप क्या समझते हैं, उसका सिद्धांत क्या है, साथ ही साथ आपका कार्य सरलीकरण क्या है, बजट क्या है, उपभोक्ता क्या है, इन सबसे यहाँ पे प्रश्न बनते हैं। ठीक है, अनुपात क्या है, लय क्या है, कला के तत्व, कला के सिद्धांत, रसोई घर, हर एक पार्ट्स इसके अंदर भी, ये सिर्फ एक ऐसे लाइन लिखा है तो इसका मतलब ये नहीं कि होम मैनेजमेंट सिर्फ इतना ही है। होम मैनेजमेंट, जब आप होम मैनेजमेंट उठाते तो उसमें भी आपको बहुत सारी चीजें पढ़नी होती हैं। अगर आप एक्सटेंशन एजुकेशन पढ़ते हैं तो इसमें भी आपको सारी चीजें पढ़नी होती हैं। अगर एक लाइन में एक्सटेंशन एजुकेशन की हम व्याख्या करें तो सिर्फ हम ये कह सकते हैं कि ये आपके ग्रामीणों की शिक्षा है। ग्रामीणों को शिक्षित करने के लिए जो शिक्षा दी जाती है उसी को आप क्या कहते हैं, उसी को आप प्रसार शिक्षा कहते हैं। ठीक है, इसके बाद आपका जो आता है वो है आपका फूड साइंस। तो अगर हम बात करें किसकी, बात करें हम फूड साइंस की, तो आपका पोषण क्या है, ठीक है, पोषण से संबंधित यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। साथ ही साथ आपका प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, जितने भी पोषक तत्व हैं, पोषण अलग है, पोषक तत्व अलग है। ठीक है, एक न्यूट्रिशन है, एक आपके जो है पोषक तत्व है, तो जिसमें आपका प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, खनिज लवण, इन सभी से आपके प्रश्न बनते हैं। हमें कितना पोषण चाहिए होता है, कितना कैलोरी चाहिए होता है, आरडीए से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि एक स्वस्थ महिला को कितनी प्रोटीन देनी चाहिए, तो कितना देना चाहिए, आप सभी बताएँगे, आंसर करेंगे कि आपका जो आरडीए 2020 है उसके अनुसार कितना एक महिला को, एक स्वस्थ महिला को कितना प्रोटीन देना चाहिए, कितनी कैलोरी देना चाहिए, गर्भावस्था में कितनी अतिरिक्त कैलोरी की आवश्यकता होती है, एक धात्री महिला को, लैक्टेशन वुमेन को कितने कैलोरी की आवश्यकता होती है, अतिरिक्त कैलोरी की आवश्यकता होती है, आयरन कितना चाहिए, ये सब कुछ आपको यहाँ पे पढ़ना होता है और यहीं से आपके प्रश्न भी पूछे जाते हैं। तो बेसिकली ये जो हमारे 4 से 5 मंथ हैं, इसमें क्या करना है, एक बेहतरीन रणनीति जो हमने आपके लिए बना ली है, बस उसी रणनीति पर आपको सिर्फ हम पर भरोसा करके इसी रणनीति पे आपको काम करते चले जाना है, क्योंकि ये जो 4-5 महीने आपके बचे हुए हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। ये समय है कि अब आप जो है जो सोए हुए हैं ना, अब जग जाएँ और अगर आपने पहले से पढ़ रखा है तो भी आपको पता है, अगर आपने पूरा, ऐसा नहीं कि आपने ये पढ़ा नहीं है, पढ़ा हुआ है, लेकिन जो सबसे ज़रूरी चीज़ होती है वो होती है रिवीजन करना। तो अगर आप रिवीजन नहीं करते तो भी तो आपकी आदत छूट जाती है। तो अगर आपको रिवीजन करना है तो भी आपके लिए एक बहुत ही सुनहरा अवसर है कि आप इस चार पाँच महीनों में लग करके बहुत अच्छे से रिवीजन करिए और अपनी तैयारी को इतना बेहतरीन बनाइए कि ये जो आपकी आने वाली सीट है TGT PGT की वो आपसे ना छूटे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की अपनी क्लास। और आज की क्लास में हमें क्या पढ़ना है, हमारे होम मैनेजमेंट में जो सोशियोलॉजी का एक पार्ट जुड़ा हुआ है जिसका नाम है आपका विवाह। विवाह क्या है? बेसिकली समाजशास्त्र का एक पोर्शन है जिसको हम होम मैनेजमेंट में पढ़ते हैं। इससे रिलेटेड कई सारे प्रश्न आपको एग्जाम में TGT के पूछे जाते हैं, आपके PGT में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आज की क्लास में हमें क्या पढ़ना है, हमें पढ़ना है विवाह। विवाह से तो सभी परिचित हैं। ये क्या है? ये दो विषम लिंगीय व्यक्ति की आपस में जो संयोजन होता है उसी को आप विवाह कहते हैं। ये एक प्रकार की सार्वभौमिक संस्था है। विवाह क्या है? तो बिल्कुल आप कह सकते हैं कि विवाह आपकी एक सार्वभौमिक संस्था होती है। ठीक है, ये क्या है? सार्वभौमिक संस्था होती है। दो विपरीत लिंग के व्यक्तियों को, दो विपरीत का मतलब ये है एक गर्ल और एक बॉय, ठीक है, तो दो विपरीत लिंग के जो व्यक्ति हैं उन्हें क्या करती है, उन्हें एक साथ ले आती है, उन्हें एक साथ ला करके उन्हें वैवाहिक बंधन में बांधती है। कौन? विवाह। साथ ही साथ जो आपका विवाह है ये क्या करता है, तो ये आपके यौन संबंध के लिए आवश्यक है, ये इसको वैधता प्रदान करता है। यौन संबंध को एक प्रकार से ये क्या प्रदान कर रहा है, वैधता प्रदान कर रहा है। संतान उत्पन्न करने की आपको वैधता देता है कि आप विवाह के पश्चात क्या कर सकते हैं, संतान उत्पन्न कर सकते हैं। तो ये सभी एक इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो कि आपको विवाह के बारे में पता होना चाहिए। ठीक है ना भाई, चलिए आगे चलते हैं और समझते हैं कि विवाह और क्या है। तो विवाह आपका पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने का पहला कदम है। अगर आपको परिवार अपना बनाना है तो कैसे बनाएंगे, तो हिंदू समाज में तो यही प्रचलन है कि सबसे पहले विवाह होता है और विवाह के पश्चात ही परिवार बनता है। तो आपको पता है कि हमें परिवार भी पढ़ना है, ऐसा नहीं है आपके सोशियोलॉजी के पार्ट में आप परिवार भी पढ़ते हैं होम साइंस में। तो परिवार और परिवार से उठने वाले जो क्वेश्चन है उसको हम अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे। आज हम लोग बेसिकली विवाह के ऊपर चर्चा करते हैं। तो ये पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने की क्या है, संस्था है। और साथ ही साथ आप समझिएगा, परिवार जैसी संस्था को बनाए रखने के लिए, परिवार भी एक संस्था है, विवाह भी एक संस्था है।
तो परिवार जैसी संस्था को बनाए रखने के लिए विवाह जैसी संस्था का जन्म हुआ है, क्योंकि बिना विवाह के जब दो व्यक्ति साथ में रहते हैं तो फिर जैसे ही उनका लड़ाई हुआ, झगड़ा हुआ, आपस में अलग हो गए। लेकिन जब आप वैवाहिक बंधन में बंधते हैं तो इतनी आसानी से आप एक दूसरे से अलग नहीं हो पाते कि दो मिनट थो, थोड़ा सा आपका आपस में झगड़ा हुआ, चलो भैया अलग हो गए। ये नहीं होता है यहाँ पे। ये आपका क्या है, ये आपके परिवार को बनाए रखता है, दो लोगों को आपस में जोड़ने की कड़ी है बेसिकली विवाह। स्त्री और पुरुष को आपस में क्या करती है, जोड़े रखती है। ठीक है, चलिए कुछ परिभाषाएँ हैं जिनसे हमारे प्रश्न भी पूछे जाते हैं और इन्हें जानना हमें बहुत जरूरी है। देखिए परिभाषा को याद करने की एक ट्रिक होती है। जो भी परिभाषा आपकी चार छह लाइन में दी हुई है उसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन होती है, जो कथन होता है, उसे आप निकाल लीजिए और उसे आप याद करिए। देखिए बताती हूँ आपको कैसे पढ़ना होता है परिभाषाएँ। जैसे बोगार्डस हैं, ठीक है, क्या है, बोगार्डस हैं। इन्होंने विवाह को कैसे परिभाषित किया, तो इन्होंने कहा कि विवाह पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने की संस्था है। तो सिर्फ आपको इतना ही याद करना है कि विवाह क्या है, ये परिवार में प्रवेश करने की एक संस्था होती है। दूसरा अगर हम देखें वेस्टरमार्क सर, इन्होंने क्या कहा है, इनकी बुक भी है मैरिज को लेकर के। इन्होंने क्या कहा कि विवाह हमें कानूनी स्वीकृति प्रदान करती है, दो लोगों को कानूनी स्वीकृति प्रदान करती है कि वो एक साथ रह सके। लड़की और लड़का एक साथ रहने के लिए उन्हें विवाह करना पड़ता है, ये कानूनी स्वीकृति दे रही है। तीसरा जो आपके पास है वो है मैलिनोवस्की का। इन्होंने कहा कि विवाह एक इकरारनामा है। ठीक है, मैलिनोवस्की क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि विवाह आपका एक इकरारनामा है। फिर आते हैं मर्डॉक सर, ये क्या कहते हैं भाई, तो ये कहते हैं कि निश्चित यौन संबंध और आर्थिक सहयोग। तो विवाह के पश्चात यौन संबंध बनता है, परिवार की शुरुआत होती है। साथ ही साथ आर्थिक सहयोग का ये मतलब है कि अगर स्त्री और पुरुष मिलजुल करके अपनी गृहस्थी की गाड़ी को आगे बढ़ाते हैं तो वो एक दूसरे का सहयोग करते हैं या नहीं करते। कभी स्त्री जॉब करती है, कभी पुरुष जॉब करता है, कभी दोनों ही करते हैं, तो दोनों एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं। ठीक है, एक दूसरे का सहारा बनते हैं, सहयोग की भावना होती है विवाह के पश्चात आपस में आर्थिक सहयोग की भावना होती है। लूसी मेयर कहते हैं कि भाई विवाह हमें वैध संतान उत्पन्न करने की इजाजत देता है, विवाह के पश्चात जो संतान उत्पन्न होती है उसको वैध संतान कहा है इन्होंने। अगर पीएन प्रभु की बात कर ले तो पीएन प्रभु क्या कहते हैं, ये कहते हैं कि हिंदू विवाह एक धार्मिक संस्कार है। ध्यान से सुनिएगा, हिंदू विवाह को एक धार्मिक संस्कार माना गया है। किसने कहा है? पीएन प्रभु ने कहा है। विवाह तो हर धर्म में होता है, लेकिन हिंदू धर्म में जो विवाह है उसको एक धार्मिक संस्कार कहा गया है। वही मुस्लिम विवाह की बात करें तो मुस्लिम विवाह को धार्मिक संस्कार नहीं कहा गया, वो कहा गया कि ये यौन संबंध बनाने के लिए आपका विवाह किया जाता है। ये मुस्लिम विवाह में ये कहा गया है। वही हिंदू विवाह में आपका कहा गया कि ये आपका एक धार्मिक संस्कार होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे समझते हैं विवाह के कुछ उद्देश्य होते हैं। क्यों किया जाता है विवाह, कुछ तो कारण होगा। तो कारण क्या है, कुछ उद्देश्य हैं, उसको समझते हैं। कर्तव्यों का पालन करते हैं विवाह के पश्चात। हर एक व्यक्ति की ज़िम्मेदारी बढ़ जाती है, हमारे कर्तव्य बढ़ जाते हैं। जैसे स्त्री है तो उसको अपने घर को संभालना, बाहर भी काम करना, घर को भी मैनेज करना, बहुत सारे आपके दायित्व आ जाते हैं, उनको आप पूरा करते हैं। परिवार की अपनी स्थापना करते हैं, स्त्री और पुरुष आपस में मिलकर के संबंध स्थापित करके अपने परिवार को आगे लेकर के चलते हैं, बच्चे उत्पन्न करते हैं और परिवार बनाते हैं, यौन इच्छाओं की पूर्ति करते हैं और साथ ही साथ धार्मिक और सामाजिक उद्देश्य की पूर्ति। जैसे आपको पता है हिंदू धर्म में क्या है कि एक यज्ञ तब तक पूरा नहीं होता जब तक स्त्री और पुरुष साथ में मिल करके जो है यज्ञ ना करे। केवल स्त्री ही करेगी तब भी नहीं पूरा है, केवल पुरुष करेगा तब भी नहीं पूरा है। तो उसका जो उचित फल है वो तभी प्राप्त होता है जब साथ में मिलकर के करे। तो कई धार्मिक कार्य ऐसे होते हैं जो स्त्री और पुरुष मिलकर के करते हैं तभी उसके फल की प्राप्ति होती है। अगला है संस्कृति का हस्तांतरण। आज हमारे परिवार की हमारी कुछ अपनी संस्कृति, हमारे कुछ वैल्यूज हैं, वो हम अपने आने वाली पीढ़ी को सिखाएँगे। हमें हमारी माताओं ने सिखाया, हम माता ने सिखाया, उसके बाद उसके भी पहले उन्हें उनकी माता ने, उनके परिवार ने सिखाया। तो ये क्या है कि संस्कृति का हस्तांतरण एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी, दूसरी पीढ़ी से तीसरी पीढ़ी में होता आया है। साथ ही साथ जो संतान उत्पन्न होती है वो क्या होती है, वो आपकी वैध होती है। इसी क्रम में समझिएगा आपके विवाह के प्रकार कौन-कौन से हैं। तो विवाह के कई प्रकार हैं भाई, ठीक है। क्या है, विवाह के कई प्रकार हैं। तो पहला जो विवाह है उसको हम बोलते हैं एक विवाह, और जो दूसरा मुख्य प्रकार है उसको हम बोलते हैं बहुविवाह। बेसिकली हम इसको दो ही भाग में बांटते हैं, आपका एकल विवाह और बहुविवाह। एकल विवाह क्या है कि एक विवाह, ठीक है। एकल विवाह से मतलब क्या है, एक विवाह। इसमें भी इसको दो भागों में बांटते हैं। एक आपका क्रमिक एकल विवाह होता है, ठीक है। एक क्या होता है, एक आपका क्रमिक एकल विवाह होता है, और जो दूसरा है वो है आपका एकल विवाह। तो क्रमिक एकल विवाह को सीरियल मोनोगैमी कहा गया है, और सीरियल मोनोगैमी का मतलब ये है कि इसमें अगर हमारा कोई जीवन साथी है और उसकी मृत्यु हो गई और साथ ही साथ या मृत्यु ना भी हुई और हमने आपस में डिवोर्स ले लिया, तलाक ले लिया, तो उसके पश्चात विवाह कर सकते हैं, उसके पश्चात वो विवाह कर सकता है। लेकिन एक समय पर एक ही पत्नी होगी, एक ही पति होगा, ठीक है। अगर पति पत्नी है, किसी की डेथ हो गई या फिर आपस में जो है अलग हो गए, कुछ आपस में विचारधाराएं नहीं मिली और हम अलग हो गए, तब क्या होगा? तब आपका जो है क्रमिक एकल विवाह होता है, यानी उसके बाद अगर कोई व्यक्ति किसी से विवाह करेगा तो उसको क्रमिक एकल विवाह कहते हैं, लेकिन एक समय में एक ही होगा, ठीक है। दूसरा आपका है एकल विवाह, यानी कि ये ज्यादातर पहले के टाइम पे ये आप देख पा रहे होंगे कि अगर स्त्रियां हैं और उनके हस्बैंड की डेथ हो गई तो पूरे जीवन वो कोई विवाह नहीं करती। सेम यही कंडीशन पुरुषों के साथ भी लागू होती है कि एकल विवाह उनके लिए भी है कि अगर वो है और जी उनकी वाइफ की डेथ हो जाए फिर भी उन्हें कोई और विवाह नहीं करना, यानी पूरे जीवन काल में वो बस एक ही बार विवाह कर सकते हैं। ये आपका क्या कहलाया? ये आपका एक विवाह कहलाया, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला है हमारा कौन सा? बहुविवाह। बहुविवाह क्या होता है भाई? नाम से ही हमको समझ में आ रहा है, बहुविवाह मतलब एक से अधिक विवाह। तो देखिएगा इसको बोलते हैं पॉलीगैमी और इसे भी हम दो भागों में बांट देते हैं। एक हमारा क्या है? एक है हमारा बहुपति विवाह और दूसरा है हमारा बहुपत्नी विवाह। बहुपति विवाह को हम पॉलीयांड्री मैरिज कहते हैं और बहुपत्नी को बोलते हैं पॉलीगिनी मैरिज, ठीक है। अब देखिए ये जो बहुपति विवाह है यानी कि एक से अधिक पति होंगे, इसको भी हम दो भागों में बांटते हैं। एक आपका फ्रेटर्नल मैरिज होता है और एक आपका नॉन फ्रेटर्नल मैरिज होता है। फ्रेटर्नल का मतलब होता है भारतिक बहुपति विवाह और नॉन फ्रेटर्नल का मतलब होता है अभारतिक बहुपति विवाह। भारतिक बहुपति विवाह क्या है कि इसमें एक स्त्री होगी और उसके कई सारे हस्बैंड होंगे, मतलब एक से अधिक हस्बैंड हो सकते हैं और वो आपस में भाई होंगे। फॉर एग्जाम्पल जैसे द्रौपदी का विवाह आपने देखा है, ठीक है। तो इसमें क्या है, द्रौपदी एक है और उसके पति पांच हैं और पांचों आपस में भाई हैं। किसका उदाहरण है? भारतक बहुपति विवाह का उदाहरण है। दूसरा हमारा क्या है? दूसरा है अभारतक बहुपति विवाह, यानी स्त्री एक ही होगी, पति कई सारे होंगे, हस्बैंड कई होंगे, लेकिन वो आपस में भाई नहीं होंगे। उसे क्या कहेंगे? उसे आप नॉन फ्रेटर्नल यानी अभारतिक बहुपति विवाह कहते हैं। इसके बाद आपके पास है साली बहुपत्नी विवाह, यानी जिसे आप कहते हैं सोरोरल मोनोगैमी, ठीक है, सोरोरल मैरिज, सॉरी मोनोगैमी का तो मतलब हो गया आपका एकल विवाह।
सोरोरल मैरिज का मतलब यह है कि साली बहुपत्नी, यानी कि जब एक पुरुष की एक से अधिक पत्नियाँ होंगी और वो सभी आपस में बहनें होंगी तो उसे आप साली बहुपत्नी कहते हैं। यानी कि एक पुरुष हो गया, ठीक है, इसमें क्या हुआ, एक पुरुष है भाई, ये एक पुरुष महोदय हैं और इनकी कई सारी पत्नियाँ होंगी, कई सारी पत्नियाँ होंगी, ये सभी आपस में सगी बहनें होंगी, इसी को क्या कहा गया है, साली बहुपत्नी विवाह। मतलब बहुपत्नी है लेकिन कौन, सालियाँ, और एक से अधिक सभी बहनें, ठीक है। उसके बाद है आपका गैर साली बहु पत्नी विवाह, और ये जो गैर साली बहुपत्नी विवाह है ये क्या है, इसमें भी पुरुष आपका एक होगा लेकिन पत्नियाँ कई सारी होंगी, बस ये पत्नी आपस में बहनें नहीं होंगी, इसी को आपके क्या कहा गया, गैर साली बहुपत्नी विवाह कहा गया। तो बहुविवाह भी दो प्रकार हैं, बहुपति बहुपत्नी। बहुपति में एक भाई वाला मतलब कई भाई होंगे और दूसरा जो है कई भाई होंगे लेकिन वो आपस में मतलब कई पति होंगे लेकिन वो आपस में भाई नहीं होंगे। फिर यहाँ पे आपका साली बहुपत्नी और गैर साली बहुपत्नी है, ठीक है। तो इसमें क्या है, वो आपस में बहनें होंगी और ये आपस में बहनें नहीं होंगी। फिर नेक्स्ट है आपका समलैंगिक विवाह। आजकल बहुत प्रचलन में है ये विवाह, आप सभी इससे परिचित होंगे। कई सारे सोशल मीडिया पे आप देखते होंगे कि लड़कियाँ लड़कियाँ आपस में विवाह कर रही हैं, लड़के लड़के आपस में विवाह कर रहे हैं, और इस विवाह को क्या नाम दिया जाता है, इसे हम कहते हैं समलैंगिक विवाह। यानी अपने ही लिंग में जब आप विवाह करते हैं, जिसे आप होमोसेक्सुअल मैरिज कहेंगे, वही मैरिज क्या कहलाता है, समलैंगिक विवाह, यानी कि अपने लिंग में विवाह करना। स्त्री स्त्री विवाह कर लेंगे और पुरुष पुरुष विवाह कर लेंगे। कहने में थोड़ा अटपटा है लेकिन आज के टाइम पे ये बहुत ज्यादा प्रचलन में चल रहा है, ठीक है। तो ये है आपका। नेक्स्ट है आपका क्या, साली विवाह, जिसे आप सोरोरेट मैरिज कहते हैं। देखिए सोरोरल में क्या था कि जो पत्नियाँ होंगी वो आपस में बहनें होंगी, कई बहनें होंगी। यहाँ पे साली विवाह जो है वो है सोरोरेट मैरिज, और सोरोरेट कहता है कि पत्नी की मृत्यु के बाद उसकी बहन से अगर विवाह कर लिया जाता है तो उस विवाह को आप क्या कहेंगे, साली विवाह कहेंगे। पत्नी है, पत्नी की मृत्यु हो गई और फिर हमने क्या किया, फिर हम उसकी बहन से, छोटी बहन से या बड़ी बहन से विवाह कर लेते हैं, बस वही आपका क्या कहलाएगा, साली विवाह कहलाएगा। नेक्स्ट आपका जो है वो है आपका देवर विवाह। कभी-कभी क्या होता है कि आपके हस्बैंड की डेथ हो जाती है, किसी के भी हस्बैंड की डेथ अगर हो गई, मृत्यु हो गई, तो पति की मृत्यु के पश्चात उसी के भाई से विवाह कर, करा दिया जाता है। अब ये छोटे भी हो सकते हैं, बड़े भी हो सकते हैं, ज्यादातर छोटे भाई से ये विवाह कराया जाता है, इसीलिए इसको देवर विवाह कहा गया है कि पति की डेथ हो गई तो चलो उसके भाई से, छोटे भाई से अब उसका विवाह करा दें, इसी को हम लेविरेट मैरिज कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका जो दो बहुत महत्वपूर्ण टर्म है जिसमें बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं, वो ये है कि अनुलोम विवाह क्या है और प्रतिलोम विवाह क्या है। अगर अनुलोम विवाह की बात करें तो ये है आपका हाइपरगैमी मैरिज। इंग्लिश का टर्म भी याद रखते चलिएगा क्योंकि कभी-कभी ये भी पूछ लेता है, हिंदी में तो हम कंफ्यूज हो जाएंगे लेकिन इंग्लिश आपकी वही रहेगी, इसलिए हिंदी पढ़ते रहिए लेकिन साथ में उसके इंग्लिश टर्म्स को भी जानते रहिए, बहुत जरूरी हो जाता है। तो अगर हम अनुलोम विवाह की बात करें तो इसे आप क्या बोलते हैं? हाइपरगैमी मैरिज बोलते हैं। इसमें क्या होता है? उच्च जाति का लड़का होगा, निम्न जाति की लड़की होगी, ठीक है। बस यही दो पॉइंट आपको याद रखना है। उच्च जाति का लड़का होगा, निम्न जाति की लड़की होगी, इसी के बीच में अगर विवाह करा दिया जाए तो इसी को आप अनुलोम विवाह कहते हैं, ठीक है। फिर से समझिएगा, ये क्या है? अनुलोम विवाह, जिसमें उच्च जाति का लड़का होगा, निम्न जाति की लड़की होगी, और इनके बीच आपस में जो विवाह कराया जाएगा उसे आप अनुलोम विवाह की संज्ञा देते हैं। दूसरा इसी के समकक्ष है आपका प्रतिलोम विवाह, जिसे आप हाइपोगैमी मैरिज के नाम से जानते हैं। समझिएगा ये हाइपोगैमी मैरिज क्या है, तो इसमें जस्ट इसका बस ध्यान से ये देखिए, यहाँ पे क्या था? उच्च जाति का लड़का, यहाँ पे उच्च जाति की क्या होगी? लड़की होगी, गर्ल होगी। जी मतलब गर्ल और बी मतलब बॉय यानी कि लड़का। तो सेम इसी का अपोजिट है, निम्न जाति की लड़की, यहाँ निम्न जाति का लड़का, यहाँ पे उच्च जाति का लड़का, यहाँ पे आपकी उच्च जाति की लड़की, यानी उच्च जाति की लड़की और निम्न जाति के लड़के के बीच में जब विवाह कराया जाता है तो उसे आप कौन सा विवाह कहते हैं? प्रतिलोम विवाह कहते हैं। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए आगे समझते हैं। नेक्स्ट आपका जो है, यहां से भी कई बार आपके प्रश्न पूछा गया है और अक्सर बच्चे इसको गलत कर देते हैं कि अंतर्विवाह क्या होता है और बहिर्विवाह क्या होता है। ध्यान से समझिएगा, अब आपका ये कभी गलत नहीं होगा। अंतर्विवाह की अगर हम बात करें और बहिर्विवाह की बात करें तो इन दोनों के बीच में जो कॉमन डिफरेंस है वो क्या है? अंतर्विवाह को बोलते हैं आप इंडोगैमी मैरिज, क्या बोलेंगे? इंडोगैमी। और वहीं बहिर्विवाह को बोलते हैं एक्सो। एक्सो मतलब क्या? एक्स मतलब बाहर, तो एक्सो मतलब एक्सोगैमी, यानी कि एक्स मतलब बाहर, यानी कि ये बहिर्विवाह होगा, बाहर विवाह होगा। किसके बाहर? अपने समूह के बाहर, अपने गोत्र के बाहर, अपने टोटम के बाहर, अपने पिंड के बाहर, अपने प्रवर के बाहर, यानी अपने समूह, अपने गोत्र, अपने पिंड, अपने टोटम, अपने प्रवर को छोड़ करके जो विवाह कराया जाता है, जो विवाह किया जाता है, उसे आप क्या कहते हैं? उसे आप कहते हैं बहिर्विवाह। जस्ट इसी का अपोजिट आपका अंतर्विवाह है। अंतर्विवाह क्या कहता है?
तो अंतर्विवाह कहता है कि अगर हम अपने समूह, अपने जाति, अपने उपजाति, अपने ही वर्ण, अपने ही गोत्र, अपने ही सपिंड, अपने ही प्रवर में विवाह करते हैं तो ये क्या कहलाएगा? ये आपका कहलाता है अंतर्विवाह। यानी इसमें क्या हो रहा है? इसमें अपने ही समूह में विवाह हो रहा है। और इसमें क्या हो रहा है? इसमें अपने समूह से बाहर विवाह हो रहा है। तो इसको आप क्या बोल रहे हैं? इसको आप बहिर्विवाह बोल रहे हैं। अंतर्विवाह, बहिर्विवाह में बस इतना ही अंतर है। इन दोनों में ही ज़्यादा बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। एक अनुलोम और प्रतिलोम में, अनुलोम में क्या होगा? उच्च जाति का लड़का निम्न जाति की लड़की, और प्रतिलोम में उच्च जाति की लड़की निम्न जाति का लड़का। जस्ट इसी का अपोजिट आपका जो है क्या है, एक अंतर्विवाह बहिर्विवाह है, अपोजिट नहीं है, अलग है। अंतर्विवाह में अपने समूह, अपनी जाति, अपने उपजाति, अपने वर्ण, अपने गोत्र, अपने सपिंड, अपने प्रवर में विवाह कराया जाएगा और बहिर्विवाह में अपने समूह से बाहर विवाह कराया जाएगा। ठीक है भाई, चलिए आगे चलते हैं। अब हमें पढ़ना है हिंदू विवाह की पद्धति। समझिएगा हिंदू विवाह की पद्धति क्या है। मैं यहाँ प्रकार भी लिख सकती थी कि भाई हिंदू विवाह के प्रकार, लेकिन हिंदू विवाह के जो प्रकार हैं वो आपके जो है कई सारे हैं जो आपने देख लिए, लेकिन ये प्रकार नहीं, इसे बेसिकली पद्धति कहा जाता है। हिंदू विवाह की पद्धति कौन कौन से? भाई प्रश्न तो यहाँ से बन जाता है कि हिंदू विवाह के प्रकार कौन से, और आप लोग आठ लगा के आते हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन अगर सही रूप में देखा जाए तो ये हिंदू विवाह के प्रकार नहीं है, ये हिंदू विवाह की पद्धति कहलाती है। कौन कौन सी पद्धति है? तो पहला है आपका ब्रह्म विवाह, दूसरा है आपका दैव विवाह, तीसरा क्या है? तीसरा है आपका आर्ष विवाह, चौथा क्या है? चौथा है आपका प्रजापत्य विवाह, फिर है आपका असुर विवाह, फिर है आपका राक्षस विवाह, फिर है आपका जो पैशाच विवाह है, और उसके बाद है गंधर्व विवाह। ठीक है, तो ये क्या है? ये आपके हिंदू विवाह की पद्धति है भाई। अब इसको आप लोग ध्यान से समझिएगा। अगर हम बात करें किसकी, अगर हम बात करें हिंदू विवाह के, ठीक है, अगर हम बात करें हिंदू विवाह के पद्धति की, तो ब्रह्म विवाह को क्या कहा गया है समझिएगा। ब्रह्म विवाह क्या है? ब्रह्म विवाह आपका सबसे सर्वश्रेष्ठ विवाह कहलाता है। इसमें क्या होता है? तो इसमें कन्या के पिता जो हैं वो कन्या के लिए वर ढूंढते हैं, वर खोज करके लाते हैं और उनसे पूरे पूरे कार्य जो है पूरा हवन वगैरह हो करके अच्छी प्रकार से जिस तरह से विवाह कराया जाता है, जैसे आज के समय में होता आया है, उस तरह से कन्या का विवाह इसमें कराया जाता है। सबसे ज़्यादा जो ध्यान में आपको ये टर्म रखना है कि आपका ब्रह्म विवाह क्या है तो ब्रह्म विवाह आपका सर्वश्रेष्ठ विवाह कहलाता है। उसके बाद आपका है दैव विवाह। दैव विवाह में क्या होता है? दैव विवाह में यज्ञ की व्यवस्था की जाती है और यज्ञ की व्यवस्था करके इसी के माध्यम से कन्या का और साथ ही साथ जो है कन्या के वर का, यानी कि वर का और वधु का, ठीक है, उन दोनों का विवाह कराया जाता है। इसको दैव विवाह कहते हैं और यहीं से आपके देवदासी प्रथा का भी प्रचलन हुआ था। देवदासी प्रथा का भी यहीं से, इसी विवाह से आपके देवदासी प्रथा का भी प्रचलन हुआ था। तो कभी-कभी ये भी पूछ लेता है, तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। अगला जो है आपका वो क्या है? वो है आर्ष विवाह, ठीक है। आर्ष विवाह में क्या होता है? तो इसमें दो जोड़ी, ठीक है, दो जोड़ी क्या? दो जोड़ी गाय और बैल, दो जोड़ी गाय और बैल वर का जो पिता है वो कन्या के पिता को प्रदान करता है। ये क्या है? ये कोई कन्या मूल्य नहीं है, ये इसलिए है ताकि जो कन्या का पिता है वो अपना जीवन यापन अच्छे से बिता सके, उसे किसी प्रकार का कष्ट ना हो, आने वाले भविष्य में वो अपना जीवन ठीक प्रकार से चला सके, अपना पालन पोषण अच्छे से कर सके। इस वजह से उसे दो जोड़ी गाय और बैल भेंट स्वरूप प्रदान करते हैं। कौन? वर का पिता। अगला है आपके पास प्रजापत्य विवाह, और ये क्या है? तो इसमें संतान उत्पन्न करने का आशीर्वाद प्रदान किया जाता है कि कन्या और साथ ही जो वर है वो दोनों आपस में संतान उत्पन्न करें, इस ऐसा आशीर्वाद बड़े लोग प्रदान करते हैं, ठीक है। इसी के साथ साथ आप ये समझिएगा कि ये जो विवाह है ये आपके ब्रह्म विवाह के समान है, ठीक है। तो ये कैसा है? ये भी आपके ब्रह्म विवाह के ही समान होता है, ठीक। तो ये दोनों आपका इंपॉर्टेंट है। ब्रह्म विवाह सबसे सर्वश्रेष्ठ होता है और प्रजापत्य विवाह आपके ब्रह्म विवाह के समान ही होता है। इसके बाद आपका क्या है? इसके बाद है आपका असुर विवाह। असुर विवाह की अगर हम बात करें तो ये क्या है? तो ये इसे जो है मनु ने अवैध विवाह कहा है। अवैध विवाह यानी कि ऐसा विवाह जिसको वैधता ना प्रदान की गई हो, इस विवाह को आप क्या कहते हैं? ऐसे विवाह को आप अवैध विवाह कहते हैं। अब इसमें असुर विवाह में क्या होता है? इसमें कन्या का मूल्य, ठीक है, इसमें कन्या का मूल्य प्रदान किया जाता है। तो बहुत ही खुशी खुशी जो कन्या का पिता है, वो वर पक्ष से क्या लेगा? वर पक्ष से कन्या का मूल्य लेता है कि हमारी कन्या इतने में आपको प्रदान की जाएगी। तो ये कई जनजातियों में भी आप देखेंगे ये आपका होता है। तो हिंदू विवाह की ये भी एक पद्धति है जिसे आप असुर विवाह के नाम से जानते हैं, ठीक है? आई होप आपको कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी। फिर है आपका क्या? फिर है आपका राक्षस विवाह। राक्षस विवाह क्या होता है? तो राक्षस विवाह में कन्या का हरण कर लिया जाता है। तो ये कहाँ होता था? ये आपके जो राजा होते थे बेसिकली जो राजा होते थे वो क्या करते थे? वो कन्या का हरण कर लेते थे। तो कभी कभी आपने देखा होगा कि पहले के समय में क्या होता था? पहले के समय में जो राजा महाराजा होते थे वो एक दूसरे राज्य पर आक्रमण कर देते थे और आक्रमण के पश्चात वहाँ की जितनी कन्याएँ, जितनी महिलाएँ हैं उनको, जितनी रानियाँ उनको अपने राज्य में उठा करके लेके आते थे। यही आपका राक्षस विवाह कहलाता है, कन्या का हरण किया जाता है इसमें, इसे भी अच्छा नहीं मानते हैं, ठीक है। पैशाच विवाह क्या होता है? तो पैशाच विवाह में जो नशे में उन्मुक्त कन्या होती हैं उनके साथ संबंध बनाया जाता है। नशे में मदमस्त कन्या है और उसके साथ क्या किया जाएगा? उसके साथ संबंध बनाया जाएगा और बाद में, इसके पश्चात बाद में क्या होगा? बाद में उससे जो है कन्या के घर वाले उसी लड़के से उसका विवाह करा देते हैं जिसने उसके साथ ये कांड किया है। गंधर्व विवाह से तो सभी जो है आप सभी इसको बहुत ही अच्छी तरह से जानते हैं गंधर्व विवाह क्या होता है। ये आपका जो आजकल का लव मैरिज है बस उसी का उदाहरण है, ठीक है। ये क्या है? ये आपके लव मैरिज का उदाहरण है और बहुत ही ध्यान से समझिएगा, वात्स, वात्स्यायन है। वात्स्यायन एक बहुत ही सुप्रसिद्ध विद्वान है और इन्होंने कहा अपने कामसूत्र बुक में कि ये जो विवाह है ये सबसे अच्छा या आदर्श विवाह है, ठीक है। इन्होंने क्या कहा कि यही विवाह सबसे आदर्श विवाह है। समझ आ गया? तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे आपके हिंदू विवाह की पद्धतियों की, जिसे आपने आठ भागों में समझ लिया है। अब यहाँ पे ये समझिएगा कि इधर के जो चार पार्ट हैं इसको क्या कहा गया? इसको श्रेष्ठ विवाह कहा गया, अच्छा विवाह कहा गया, यही सबसे बेहतर होता है, ठीक है। ये आपके क्या है? ये आपका श्रेष्ठ विवाह है। सभी इसको कहा गया कि ये सभी बहुत ही उच्च कोटि का विवाह है, ठीक है, उच्च कोटि का विवाह कहा गया। और वहीं अगर हम बात करें कि ये आपका जो असुर विवाह, राक्षस विवाह, पैशाच विवाह और गंधर्व विवाह है, इसके क्या, इसे जो है क्या कहा गया? इसे कहा गया कि ये निम्न कोटि का विवाह है। एक बार फिर से समझिएगा, ब्रह्म विवाह सर्वश्रेष्ठ होता है, दैव विवाह से ही देवदासी प्रथा का प्रचलन है, इसमें देव दासी प्रथा का शुरुआत यहीं से किया गया था और यज्ञ की व्यवस्था करके इसमें विवाह कराया जाता है। आश विवाह क्या है? तो इसमें दो जोड़ी गाय व बैल प्रदान किया जाता है। प्रजापत्य विवाह क्या है? तो इसमें संतान उत्पन्न करने का, ठीक है, संतान उत्पन्न करने की का जो है आशीर्वाद प्रदान किया जाता है और ये ब्रह्म विवाह के समान है। असुर विवाह अवैध विवाह कहा गया है, इसमें कन्या का मूल्य प्रदान किया जाता है। राक्षस विवाह में क्या होता है? कन्या का हरण कर लिया जाता है और उससे विवाह कर लेते हैं। पिशाच विवाह में नशे में उन्मुक्त कन्या से संबंध बनाएँगे और उसके पश्चात उससे विवाह कर लेंगे। गंधर्व विवाह क्या है? तो ये लव मैरिज है एक प्रकार का, जैसे इसमें क्या होता है, इसमें लड़का और लड़की आपस में जो है विवाह करते हैं, अपनी मर्ज़ी से विवाह करते हैं। और वात्स्यायन ने अपनी बुक काम सूत्र में इसको आदर्श विवाह कहा है, ठीक है। तो आई होप इतना आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब जो आपको और इसमें जानना है वो ये है कि कुछ इंपॉर्टेंट आपकी डेट है, सन है, जो कि आपके एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं, ये कौन कौन से हैं। तो पहला जो आपको ध्यान में रखना है वो ये है कि सती प्रथा निषेध विवाह, ठीक है, सती प्रथा निषेध विवाह ये कब आया था? ये आपका अठारह में आया था और राजा राम मोहन राय जी के प्रयासों के द्वारा आपका सती प्रथा निषेध अधिनियम आया था। इसमें क्या था, पहले के समय पे ही होता था ना कि अगर लड़की के हस्बैंड का डेथ हो जाए तो लड़की को भी उन्हीं की चिता पर बिठा दिया जाता था कि ये भी इन्हीं के साथ चली जाए, सती हो जाए। इस प्रथा पर रोक लगाने के लिए, महिलाओं के ऊपर हो रही इस हिंसा का पर रोक लगाने के लिए क्या हुआ, आपके सती प्रथा निषेध अधिनियम आया राजा राम मोहन राय जी के प्रयासों के द्वारा। कब? अठारह में। अगला जो है वो क्या है, वो है आपका हिंदू विधवा पुनर्विवाह। मतलब पहले था ना कि विधवाओं का पुनर्विवाह नहीं हो सकता है, लेकिन आप ही बताइए कि अगर कोई कन्या, कोई लड़की जो है पांच साल की या दस साल की या पंद्रह साल की या बीस साल की है और उसका किसी ऐसे पुरुष से विवाह करा दिया जाए जो चालीस साल का या साठ साल का है, और अगर इस लड़के की, इस पुरुष की डेथ हो जाती है तो क्या ये कन्याएं सारी उम्र जो है कैसी रहे, कुंवारी ही रह जाएं? क्या इन्हें जीवन जीने का अधिकार नहीं है? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, उन्हें भी जीवन जीने का अधिकार है, उन्हें भी दोबारा विवाह करने का अधिकार है। और ये अधिकार किसने दिलाया? ये अधिकार में जो सबसे महत्वपूर्ण नाम आता है वो है ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी का। अठारह सौ छप्पन में आपका ये नियम आया था हिंदू विधवा पुनर्विवाह का, ठीक है। अगला जो है वो है विशेष विवाह अधिनियम, जिसमें ये कहा गया कि आप जो है किस, आ, अपनी जाति के साथ साथ किसी अन्य जातियों में भी विवाह कर सकते हैं। उन्नीस सौ चौवन था ये, ठीक है। फिर है आपका हिंदू विवाह अधिनियम, हिंदू विवाह अधिनियम 1955 और इसी हिंदू विवाह अधिनियम में आपके तलाक का भी प्रावधान दिया गया है, डिवोर्स का बेसिकली तलाक का प्रावधान भी इसमें है, ठीक है। हिंदू विवाह अधिनियम में, हिंदू मैरिज एक्ट है ये आपका। हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम कब आया था? तो ये आपका आया था 1956 में। फिर आपका दहेज निरोधक अधिनियम है, तो दहेज निरोधक अधिनियम कब पारित हुआ? ये आपका 1961 में है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है दहेज निरोधक अधिनियम कब आया था। तो आपको पता है समाज में दहेज इतना ज्यादा प्रचलित है कि उसके लिए क्या ही कहा जा सकता है कि आज के समय में तो मतलब एक फिक्स हो गया है कि भाई इसकी गवर्नमेंट जॉब है तो इसका इतना दहेज लगेगा, इसका ग्रुप डी में जॉब है तो इसका इतना दहेज लगेगा, ये यूपीपी में है तो इसका इतना दहेज लगेगा, ये टीचिंग में है तो इसका इतना दहेज लगेगा। तो ये आपके दहेज निरोधक अधिनियम तो आ गया 1961, लेकिन ये समझ लीजिए कि ये सिर्फ अधिनियम ही रह गया, क्योंकि समाज में आप देखेंगे आज भी आपका दहेज प्रथा चल रहा है। दहेज निषेध अधिनियम क्या कहता है? ये 1985 में आया था संशोधन होकर के। तो मतलब इसमें ये भी दे दे, दहेज में है कि अगर दहेज के लिए कन्या को प्रताड़ित किया जा रहा है, स्त्री को प्रताड़ित किया जा रहा है, तो उसके खिलाफ भी कार्यवाही होगी, ये भी इसमें प्रावधान था। बाल विवाह जिसे आप शारदा एक्ट के नाम से जानते हैं, ये कब आया था? तो ये आपका आया था 1929, यानी उन्नीस सौ उनतीस में आपका शारदा एक्ट आया था। हरविलास शारदा जी ने इसकी शुरुआत की थी। देखिएगा इसमें जो लड़के की आयु थी वो क्या थी? लड़के की आयु आपके, ठीक है, लड़के की आयु तो बेसिकली ज्यादा रहती है, तो लड़के की आयु इसमें क्या थी? लड़के की जो आयु थी वो आपके थी 18 वर्ष और लड़की की आयु 14 वर्ष थी, ठीक। उन्नीस सौ उनतीस में आपकी लड़की की आयु 14 वर्ष और लड़के की आयु 18 वर्ष थी। उसके बाद 1978 में इसमें संशोधन हुआ और इसमें लड़की की आयु आपके बढ़ा दी गई, क्योंकि यहाँ पे लड़की की कितनी थी? यहाँ पे लड़की की थी 14 वर्ष, तो यहाँ पे क्या हो गया? यहाँ पे वो 18 वर्ष कर दी गई। और यहाँ पे आपका जो लड़के की आयु क्या है, यहाँ पे उसको भी बढ़ा दिया गया, 21 कर दिया गया। यहाँ पे 18 थी, यहाँ पे क्या किया गया, बढ़ा दिया गया और 21 वर्ष कर दिया गया, ठीक है। तो बाल विवाह में आपका शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस, जिसमें पहले उम्र जो रखी गई थी वो 18 और 14 रखी गई थी, और दोबारा जो उम्र रखी गई थी वो 21 और 18 रखी गई थी कि मिनिमम जो लड़की की एज होनी चाहिए वो 18 वर्ष तो होनी ही चाहिए। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। तो आज की क्लास में हमने क्या पढ़ा? आज की क्लास में हमने पढ़ा विवाह के बारे में कि विवाह आपका क्या होता है। ये एक प्रकार की सार्वभौमिक संस्था है, दो विपरीत लिंग के व्यक्तियों को आपस में जोड़ने का कार्य करती है, यौन संबंधों को वैधता प्रदान करती है और संतान उत्पन्न करने की आपको योग्यता देती है, आपको वैधता प्रदान कर रही है एक प्रकार से। साथ ही साथ आपने पढ़ा कि ये एक सार्वभौमिक संस्था है जो कि पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने की एक संस्था है, जो कि पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने की आपको अनुमति दे रही कि अब आप परिवार के जीवन में प्रवेश कर सकते हैं। और इसका जन्म हुआ था कब? इसका जन्म हुआ था परिवार की संस्था को बनाए रखने के लिए आपके वैवाहिक संस्था का जन्म हुआ। फिर आपने देखा बोगार्डस ने पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने की संस्था कहा है, वेस्टरमार्क ने कानूनी स्वीकृति दी, मर्डॉक ने आपके निश्चित यौन संबंध की बात की और साथ ही साथ आर्थिक सहयोग की, लूसी मेयर ने वैध संतान की, पीएन प्रभु ने हिंदू विवाह एक धार्मिक संस्कार है ये कहा है। फिर आपने देखा कि विवाह के कुछ उद्देश्य हैं जैसे कर्तव्यों का पालन, परिवार की स्थापना, यौन इच्छाओं की पूर्ति, ये सारे ही, ठीक है। इसके बाद आपने देखा कि जो विवाह के प्रकार है उन्हें हम दो भागों में बांटते हैं, आपका एक एक विवाह है और एक बहुविवाह है। एक विवाह में आपका सीरियल मोनोगैमी और नॉन सीरियल मोनोगैमी। बहुविवाह में भी आपने देखा क्या, बहुविवाह में आपने देखा बहुपति और बहुपत्नी। फिर आपने देखा समलैंगिक विवाह जो कि एक ही लिंग में हो रहा है। फिर आपने देखा साली विवाह जो कि पत्नी की मृत्यु या पति की मृत्यु के, पत्नी की बेसिकली मृत्यु के बाद आपका विवाह होता है। फिर आपने देवर विवाह देखा जो कि पति की मृत्यु के बाद हो रहा है। फिर आपका अनुलोम है और प्रतिलोम है। अनुलोम में आपने ये देखा कि इसमें उच्च जाति का लड़का है, निम्न जाति की लड़की है, और इसमें उच्च जाति की लड़की और निम्न जाति का लड़का है। तो ये सारी चीजें आई होप आपको समझ में आ गई होगी। आपने अंतरजातीय विवाह देख लिया, आपने बहिर्विवाह देख लिया, आपने सारे एक्ट समझ लिए। तो अब आपको विवाह से संबंधित आपका ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा जो कि आपको समझ में ना आए और यहाँ से आपके प्रश्न गलत हो। तो इसी तरीके से आपके बैच में भी सारी कक्षाएं चलेंगी, पूरे सीक्वेंस से चलेंगी। अगर होम मैनेजमेंट शुरू किया गया है तो पूरा का पूरा सिलेबस आपको पढ़ाया जाएगा, उसका टेस्ट कराया जाएगा, उसका प्रैक्टिस आपको मिलेगा, सारी चीजें आपकी सीक्वेंस वाइज होंगी। क्योंकि सीक्वेंस से करने में क्या होता है, आपको आसानी होती है चीजों को पढ़ने में, समझने में। तो अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अधिक से अधिक बच्चों तक पहुंचाइएगा और हमारे साथ जरूर जुड़िएगा। अपनी तैयारी को और अधिक बेहतर और अधिक बेहतरीन बनाने के लिए, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एक बार फिर से आप हमारे साथ जुड़ जाइए। Thank you so much.